अजय जन्पत में पंच्चाइच चुनाओं को लेकर के प्रथम चरण के मतदान को लेकर वोटरों ने वोट डाला कोरोना महामारी को देखते हुए सभी वोटरों ने मास्क वा सनिटाइजर का प्रयोक किया और शाम चार वजे तक 60 प्रतिशत वोट तो कुछ ग्राम सभा में 40 प्रतिशत वोट डाले इस आखरी चरण के मतदान में मसौधा द्वितिय से जिला पंच्चाइच सदस्य का चुनाओं लड़ रहे राजा मान सिंग ने बताया कि जीत करके हम अगर आएंगे तो अपनी ग्राम सभा का पूरा ध्यान रखेंगे और हमने अपनी ग्राम सभा के छूटे विकास कारे के लिस्ट बना रखी है जो गाओं के विकास का होना बाकी है अगर जनता जनारदन ने मुझे अपने कीमती मतों से जीत का आशिरवाद दिया तो मैं अपने ग्राम सभाव पंचयाद सभा का पुरा ध्यान रखूँगा और विकास कारियों को करूँगा वहीं पुरा ब्लॉक के जीलाग पंचयाद सदस के रूप में चुनाओ लर रही श्रेमती रोली सिंग पतनी आलोग कुमार सिंग और रोहित ने बताया कि जनता जनारदन अपना पूरा सहयोग दे रही है और अगर जीत करके अगरा हम आएं तो अपनी जनता का पुरा ध्यान रखेंगे और छोटे से विकास कारियों क को भी पूरा करेंगे वहीं आलोग कुमार रोहित ने अपनी ग्राम सभा के सभी ग्राम वासियों का अभार व्यक्त करते वे कहा कि जनता ने जिस तरह से इस बहारी गर्मी में अपना मत दिया है उसका मैं सदव रेड़ी रहूंगा पूरा ब्लॉक के छेतर पंचाय सदसे क प्रतिती दिनेश सिंग ने भी अपनी ग्राम सभा की जनता का कोटी-कोटी धन्यवाद देते वे कहा कि जनता ने अपना आशिरवाद दिया है और अगर मैं जीतूंगा तो अपनी ग्राम सभा का विकास कार्यों को पूरा करूंगा इस पर विनोत सिंग ने कोरोना महमारी क को देखते हुए अपनी ग्राम सभावासियों से अपील किया कि मास्क वसनेटाइजर का प्रियोग करें अरोध्या से तुफैल एहमद की रिपोर्ट प्रियों से प्रत्यासी हैं भारती जनता पारटी की उमीदवाद है बहुत अच्छा रहा देव तुल ने जनता जनारदन का इतना सहियोग इतना प्यार आसिरबाद मिला कि दिल एकदम गदगद हो गया चारों तरफ एक ही आवाज आ रहेती सिर्फ मेरा निसान गमला था गम अधारा गाओं में कोई ऐसा गाओ नहीं था जहां हम लोग गमला निसान के अलावा कोई निसान का नाम सुना हो हमने जनता ने मौकर दिया तो हमारी प्रात्मिक्ता विकास की रहेगी गुंडाराज समाप्त कनले की रहेगी क्योंकि हम इन्हीं मुद्दों पे आगे पर सरकारी ओजनाएं जो हैं उसमें जो भेद भाव होता है बिना भेद भाव के सभी तक पहुंचाने की बात अनेक सारी प्रात्मिक्ता हैं हमारी थी जिसमें प्रमुग प्रात्मिक्ता यहीं थी सरकार ने बहुत सारी ब्योस्ताई की थी लेकिन यहां जमीनी हकीकत कुछ अलग थी भीड जादा थी चार चुनाओं एक साथ होने थे चार पद के लिए फिर भी कोबिट का जो प्रोटोकाल था लगभग पालन करने का प्रयास किया गया हम लोगों ने तो पूरा पालन किय सबी लोग मास्क लगाये हुए थे सेंटाइजर का प्रयोग कर रहे थे और टंप्रेचर चेकिया जा रहा था अच्छा अच्छा बताइए लगभग सत्तर परसंट वोट पड़े होंगे मेरे अठारा गाओं में एबरेज निकाला जाएगा तो लगभग सत्तर परसंट वो जनता जनारदन से हमारी यही अपील है कि कोविट बहुत खतरनाक मोड में है इस समय कोविट का जो प्रोटोकाल है उसका पूरा पालन करें आवसकता हो तभी वो बाहर निकलें इस समय कोविट की वैक्सीन लग रही है प्रात्मिक्ता पे उसको लगवा लें और जरौत हो सभी घर से बाहर निकलें जिस तरह यहां हला हुआ था अति संबेदन सील था इसलिए कोविट को भी देखते हुए हर बेक मास्क चैनी टाजियर इस्तेमाल करते हो हर बेक बूर्ट पे जा सांती पूर्बक और अपने घर आए लोग बता रहें कि 65% हुआ है तो हर बेक मास् सब पूरा बनाए रखे कोविट मतलब ऐसा कोई है नहीं तो यह ठीक रहा ठीक है परसाशन को देखते हैं कि आपील आप यह सब लोग मास्क लगाई है दूरी बनाई है सुरक्षा करिए अपना अपना वही सबसे बढ़िया है कोविट के बारे में जी क्या नम आपता यह क क्या आपटा यहां महौल इस चुनाव के लेगा बहुत ही अच्छा रहा है चुनाव का महौल और बहुत स्थांती से चुनाव निज्टा और हमारा गाउं अच संबेदर सीन के स्रेड़ी वे आता है लिकिन तबी भी हमारे गाउं में कोई छग्ला गलाई नहीं है और जनता जनातर अब तो सबका नसीब मत्पेटी में बंद हो चुका है और हमारा चुनाव जीदने बात से लेखे परचाग तक का हमारा नसा मुप्ती के खिलाब हमेशा रहा हमारे और परद्वंदी गाजा दारूस मैग गाउ में बागते रहे और हमारे नवजवान साथियों के सायोग से हम चुनाव जीदने पूरी तरीके फाइट करते रहे और सबका मत्पेटी में जो है तुस्मत बंद हो चुका है अब तो दो तारीक को पता चलेगा ये गाउ सराय राती नकाज भोरों को चुनाव जीदाती है या नता मुख परखान को चुनाव जीदाती है